हेलो बच्चों, मैं Ms Swati, आपकी हिंदी टीचर। आज हम हिंदी भाषा में मुहावरे पाठ का अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, मुहावरे के प्रयोग से भाषा निखर उठती है और साधारण कथन को मुहावरे विशेष बना देते हैं। इन दोनों वाक्यों का मतलब यही है कि जब भी हम किसी भी वाक्य में मुहावरे का प्रयोग करते हैं तो भाषा सुंदर लगने लगती है, सुनने में अच्छा लगता है। तो चलिए कुछ उदाहरण देखते हैं मुहावरे के और उनके अर्थ। जैसे लाल पीला होना, जिसका अर्थ है क्रोधित होना। एक वाक्य देखते हैं इसका। अपना नया मोबाइल खराब देखकर पिताजी लाल पीला हो गए। मतलब जब पिताजी का मोबाइल खराब हुए उन्होंने देखा तो वे क्रोधित हो गए। भीगी बिल्ली बनना मतलब बहुत डर जाना। वाक्य है, कक्षा में शिक्षक का आते ही सभी विद्यार्थी भीगी बिल्ली बन जाते हैं। अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना का मतलब है जानबूझकर मुसीबत मोल लेना। वाक्य, रमेश परीक्षा में इधर-उधर घूमकर अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार रहा है। कुछ मुहावरे देखते हैं। आँख का तारा, जिसका अर्थ है बहुत प्यारा। टांग अड़ाना, अड़चन डालना या फिर बाधा डालना। कान पर जूं न रेंगना, ध्यान न देना। दांत खट्टे करना, पराजित करना। नाक में दम करना, बहुत तंग करना। घोड़े बेचकर सोना, निश्चिंत होना। बच्चों, ये सभी मुहावरे और उनके अर्थ को आप अच्छे से कंठस्थ कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।